हेलो दोस्तो स्वागत है आपका एक नई वीडियो में दोस्तो आपको तो पता ही होगा कि Android फोन में हम किसी भी एप के उपर एप लोग लगा सकते हैं जिससे कि कोई भी दूसरा व्यक्ति बिना पास्वर्ड के उस एप को ना खोल पाए लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि iPhone में किसी भी एप के उपर हम एप लोग कैसे लगा सकते हैं क्योंकि अभी तक क्या होता था iPhone में हम एप लोग नहीं लगा सकते थे और अब iOS 18 का इसमें अपडेट आ चुका है जिसके बाद हम किसी भी एप में एप लोग लगा सकते हैं तो वो कैसे करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो लाइक जरूर कीजिए दोस्तों मेरे पास यह आईफोन 11 है और इसी में मैं आपको एप लॉक लगा के दिखाऊंगा ठीक है तो यहां पे देखिए पहले मैं आपको दिखाता हूँ यह स्नैपचैट है और इसमें कोई भी एप लॉक नहीं लगा हुआ है यह ऐसे ही खुल जा रही है और इसमें मैं आपको एप लॉक लगा के दिखाऊंगा तो उसके लिए आपको फेस आईडी या आपके फोन का जो लॉक है उसको आपको पहले ओन कर लिना है अगर वो आपका ओन नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक देदूंगा वहां पे आप जाके देश सकते हैं कि आईफोन में फेस आईडी या जो फोन का जो स्क्रीन लॉक होता है उसको कैसे लगाते हैं तो हमें क्या करना है सिंपल से यह जो स्नैप्चैट है या कोई भी आप जिस पर आपको लॉक लगाना हो उसको ऐसे थोड़ी देर के लिए दबाके रखना है और इसमें आप जो सेकंड वाला उप्शन उपर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ आपको मिल जाएगा रिक्वाइर फेस आईडी तो इसके उपर आपको क्लिक कर देना है फिर यहाँ पर जो फर्स्ट वाला उप्शन है फिर आपके सामने यह कहेगा तो इसको इसको एंटर पासवर्ड के उपर क्लिक कर दोगा और यहाँ पर देखिए यह कंफर्म हो चुका है अब यह एप जो है हमारी लॉक हो चुकी है इसको हम जब भी ओपन करेंगे तो यह हमसे फेस आईडी मांगेगा इसको हमें फेस आईडी अपनी दिखानी पड़ेगी और अगर फेस आईडी नहीं है तो हम इस पर लॉक भी लगा सकते हैं तो यह देखिए हमारा इस तरह से स्नैपचाट खुल जाएगा तो इस तरह से आप किसी भी एप के उपर एप लॉक लगा सकते हैं तो अगर वीडियो अच्छी लग यह तो वीडियो को लाइक कीज़े चै